हाय ऑल, मैं हूँ Reetika और आज बनाते हैं Poha. Poha मेरा फेवरेट ब्रेकफास्ट है। तो जब भी मुझे सुबह कुछ नहीं समझ में आता है कि क्या खाना है क्या खाना है तो मैं Poha ही खाती हूँ। और पोहे के साथ मेरी एक बहुत अच्छी स्टोरी है। तो मेरी पहली जॉब जो हुई थी वो इंदौर में हुई थी। तो इंदौर में ब्रेकफास्ट में लोग यूजुअली Poha ही खाते हैं, मोस्टली Poha ही वो लोग खाते हैं। तो और ऐसा नहीं कि किसी एक जगह का Poha बहुत फेमस है, वो हर जगह का आप किसी ठेले पे भी खाओगे ना तो कुछ अलग रेसिपी वो लोग फॉलो किए होते हैं और बहुत ही टेस्टी Poha रहता है हर जगह का, हर जगह का अपना एक अलग स्वाद। तो चलिए बनाते हैं एक आज Indori poha. तो फिर चलिए कढ़ाई को गरम करते हैं तेल में। नहीं नहीं, आज तेल को गरम करेंगे कढ़ाई में। तेल गरम हो चुका है और पोहे में बहुत ज़्यादा तेल की ज़रूरत नहीं होती है। आप बहुत कम, आप ज़रूरत से ज़्यादा कम तेल ऐड कर सकते हैं Poha बनाते टाइम। तो देखिए ये तेल गरम हो गया, अब इसमें हम ऐड कर दे रहे हैं राई और अब इसमें ऐड कर देंगे हम थोड़ा पतला पतला कटा हुआ है आलू। तो जैसा मैंने पहले बताया कि हर ठेले वाले अलग अलग रेसिपी फॉलो करते तो जनरली हर कोई पोहे में आलू नहीं डालता है, बट मुझे टेस्ट अच्छा लगा लगता है आलू का। मैंने इसको एक जगह खाया, तब से मैं कभी आलू स्किप नहीं करती हूँ। और आलू को खूब अच्छे से फ्राई कर लेंगे, पूरा पका लेंगे और इसको फिर कढ़ाई से निकाल के हम रख लेंगे और फिर Poha बनाएंगे और लास्ट में इसको ऐड कर देंगे। तो ये देखिए आलू पक गया है और अब इसमें ऐड कर दे रहे हैं कड़ी पत्ता और फिर बारीक कटा हुआ मैंने पहले से कट कर लिया है प्याज और मिर्च, उसको ऐड कर दिया और खूब अच्छे से इसको हम भून लेंगे। अच्छे से फ्राई करना है इसको और कड़ी पत्ता मत स्किप करिएगा, कड़ी पत्ता जान है पोहे का। ये देखिए प्याज फ्राई हो रहा है, ऑलमोस्ट ये फ्राई हो चुका है, हल्का आप देख सकते हैं रेड रेड इसमें आ गया है। तो इस टाइम पे हम और भी जो सब्जियां हमें ऐड करनी है, जैसे मैं बीन्स ऐड कर रही हूँ छोटा छोटा कट करके, तो इसको ऐड करके अच्छे से मिला लेंगे। और जो भी आपको सब्जियां ऐड करना है, आप गाजर, कैबेज कुछ भी ले सकते हैं, आप इसमें ऐड कर सकते हैं। और ये मैं बारीक कटा हुआ बिल्कुल ये शिमला मिर्च मैं इसमें ऐड कर दी हूँ। और गाइज़ ये चॉपर बहुत अच्छा है, मतलब अगर आप वर्किंग हैं और आपको जल्दी जल्दी खाना बनाना है तो ये काफ़ी हेल्पफुल रहता है, मेरे लिए तो है, और आप भी ट्राई कर सकते हैं। अब इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा हल्दी और धनिया पाउडर ऐड करके सबको अच्छे से मिला लेंगे। नमक ऐड कर दीजिए आप अपने स्वाद के अनुसार और सबको खूब अच्छे से हम यहाँ पे मिला लेंगे। ये देखिए सब कुछ अच्छे से मिल गया है और अब इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा शुगर। इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है पोहे में। पोहे में शुगर कभी मिस नहीं करना चाहिए, उसका कुछ बहुत बड़ा रोल है पोहे के अंदर। तो सब मिक्स हो गया है, चलिए देखते हैं Poha. बहुत जगह इसको चूरा भी बोलते हैं।
तो ये है Poha जिसको मैंने पहले से ही अच्छे से धुल के भिगा के रख दिया था और सारा पानी निकाल के इसमें से रख दिया था। देख सकते हैं कितना भरभरा हो गया है। तो इसको मिला दिए हम कढ़ाई में और अब डाल देंगे ये जो मैंने और आलू फ्राई किया हुआ था। और ये देखिए इसमें नींबू भी निचोड़ना है और नींबू का भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है पोहे में, वो खट्टा मीठा बहुत अच्छा टेस्ट आता है फिर पोहे का। ये देखिए आप खूब अच्छे से इसको मिला लीजिए पोहे को। अब आपका Poha ऑलमोस्ट रेडी है। ये देखिए Poha बन के रेडी है और अब मैं इसको एंजॉय करूँगी एक कप चाय के साथ। तो जैसे मैंने बताया कढ़ी पत्ता नहीं स्किप करना है, शुगर डालना है आपको, ठीक उसी तरीके से आप जब भी Poha बनाइए तो आपको एक कप चाय साथ में बनाना ही है, तभी पोहे का मज़ा आएगा। ये मेरा स्टाइल है, मेरा चाय के बिना कुछ भी नहीं हो पाता है, मैं कुछ भी खाऊंगी मुझे उसके साथ चाय चाहिए। और ये है मेरे हस्बैंड का फेवरेट कि पोहे के ऊपर हल्दीराम का भुजिया ऐड करना है। तो गाइज़ प्लीज़ ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा और हमें बताइएगा कि कैसा लगा आपको ये Poha. और ठंड का मौसम आ गया है तो आप इसमें मटर भी ऐड कर सकते हैं, बहुत मज़ा आएगा खा के। तो गाइज़ अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर करिए और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। Thank you so much.